प्यारे बच्चों, झारखंड के डीजी स्कूल में आपका स्वागत है। आज हम कक्षा चार के पर्यावरण अध्ययन के पाठ दस, जंतु हमारे मित्र के बारे में चर्चा करेंगे एवं महत्वपूर्ण तथ्यों, विषय वस्तुओं को समझने का प्रयास करेंगे। आइए शुरुआत करते हैं पाठ में दिए गए सीता और उसके नाना जी के बीच हुए वार्तालाप यानी बातचीत से। और ये वार्तालाप जया मैम आपको सॉक्स से बने हुए पप्पेट के द्वारा दिखाएँगी।
ये है सीता जो होली की छुट्टियों में अपनी माँ के साथ शहर से अपने नाना जी के घर चैनपुर आई है और ये हैं सीता के नाना जी। शाम को सीता अपने नाना जी के साथ गांव घूमने निकली। आइए अब जानें घूमते घूमते दोनों के बीच क्या बातचीत हुई। नाना जी नाना जी, यह देखिए बकरी, अरे यह देखिए सुअर, गाय, मुर्गी, अरे वाह, यहाँ देखिए ये बत्तख। सीता, ये सारे जंतु हैं।
यहाँ बहुत सारे जीव जंतु क्यों हैं नाना जी? शहर में तो जीव जंतु बहुत कम दिखाई देते हैं। सीता, मेरी बात ध्यान से सुनो। मनुष्य का जीव जंतुओं से गहरा संबंध है। इनसे हमें मांस, अंडा, दूध प्राप्त होता है। ये हम सभी के लिए बहुत उपयोगी है। गांव के बहुत से लोग इनका पालन कर इन्हें बाजार या हाट में बेचकर पैसे भी कमाते हैं। सचमुच जीव जंतु तो हमारे लिए बहुत उपयोगी है नाना जी। बहुत सारे ऐसे जीव हैं जिनके दूध या मांस का हम उपयोग नहीं करते, फिर भी हमारे लिए ये बहुत उपयोगी होते हैं। कैसे नाना जी? सीता, ध्यान से सुनो। कुत्ता रखवाली के लिए, घोड़ा गधा सामान ढोने के लिए एवं हाथी भारी सामानों को ढोने के लिए काम में लाए जाते हैं। नाना जी नाना जी, मेरे दोस्त रामू के पिताजी कुत्ते का बहुत प्यारा सा बच्चा लाए हैं। रामू उसे टॉमी कहता है, परंतु मुझे तो कुत्ते से बहुत डर लगता है। नहीं की कोई बात नहीं सीता, कुत्ते तो हमारे मित्र हैं, हमारे घर की देखभाल करते हैं। जी, कुत्ते हमारे मित्र कैसे बन गए? जानती हो, बहुत पुरानी बात है। तब मनुष्य वन में रहते थे, शिकार करते थे। उसी समय से कुत्ते भी मनुष्य के आसपास भोजन के लिए आने जाने लगे तथा शिकार में सहयोग करने लगे। धीरे धीरे मनुष्य भी कुत्तों की देखभाल करने लगे और अब आप देख लो कि अनजाने लोगों से हमारी घर की पहरेदारी भी ये करते हैं।
नाना जी, गाय, बकरी, घोड़े आदि जानवर को भी तो हम अपने घर में रखते हैं। हाँ सीता, अपनी आवश्यकता के आधार पर धीरे धीरे इन जानवरों को भी मनुष्य पालतू बनाने लगे। अच्छा नाना जी, आपने मुझे अनेक जीव जंतुओं की जानकारी दी। अब मैं चंपा के घर जा रही हूँ, वहाँ उसके मामा जी की बेटी गीता भी आई हुई है। ठीक है सीता, जाओ।
तो आशा है बच्चों, आपने सीता और उसके नाना जी के बीच हुए बातचीत को ध्यान से सुना होगा। चलिए एक बार बातचीत में आए जीव जंतुओं की चर्चा की जाए। मनुष्य का जीव जंतुओं से गहरा संबंध है। कुछ जीव जंतुओं का इस्तेमाल मनुष्य खेती के काम करने में करते हैं, जैसे बैल, भैंस इत्यादि। कुत्तों से मनुष्य का रिश्ता बहुत पुराना है। सबसे वफादार जानवर हमारा कुत्ता होता है। यह घर की रखवाली करते हैं। पुलिस और आर्मी भी इनको पालते हैं। कुछ जंतु जैसे गधा, घोड़ा, हाथी का उपयोग हम सामान ढोने में करते हैं। गाय, बकरी, भैंस, ऊंट से दूध की प्राप्ति होती है। भेड़, याक, बकरी के शरीर से रेशे प्राप्त होते हैं और इन रेशों से ऊनी वस्त्र बनाए जाते हैं।
मांस के लिए हम मुर्गियों, बकरियों, बत्तखों आदि को पालते हैं।
पृष्ठ संख्या इक्यावन में दिए गए तालिका को आपको ध्यान से देखना है और उत्तर प्राप्त करने की कोशिश करनी है। आपको सही जानवरों के नाम सही तालिका के नीचे लिखना है। इसमें आप देख सकते हैं खेती के काम आने वाले जानवर, घर की रखवाली करने वाले जानवर, भार ढोने वाले जानवर, पोशाक हेतु रेशे देने वाले जानवर, जानवर जिनसे हमें दूध मिलता है और जानवर जिनसे हमें मांस मिलता है, इनके नामों को आपको लिखना है। हो सके तो आप अपनी कॉपी में इन जानवरों के पिक्चर्स भी बना सकते हैं या फ़ोटो भी कट करके लगा सकते हैं।
तो हमने सीखा जीव जंतु हमारे लिए उपयोगी हैं। कुछ जंतुओं से हमें मांस, दूध एवं अंडे प्राप्त होते हैं। कुछ जंतुओं का इस्तेमाल हम सामान ढोने एवं खेती करने में करते हैं और कुत्ते हमारे सबसे वफादार मित्र होते हैं।
तो इस वीडियो में इतना ही। अगले भाग में हम जानवरों के आवाज़ या बोली, उनके आवास एवं आहार की बातें करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।